तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं कि जो कि Punjab state power corporation limited की तरफ से जो टोटल छब्बीस सौ बत्तीस पोस्ट निकल कर आ रही है, आज उसी के बारे में पूरी की पूरी जानकारी जो है प्राप्त करेंगे, उसका फुल नोटिफिकेशन जो है रीड करेंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हो लेटेस्ट अपडेट जो है अठारह छः दो हज़ार इक्कीस को ये आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो follow for all category except S C P W D candidate के लिए नौ सौ चवालीस रुपये application fee plus G S T plus bank charges जो है लगेंगे। और S C P W D candidate के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये application fee G S T plus bank charges लगेंगे। और पेमेंट मोड जो है ये थ्रू ऑनलाइन होगा। और यहाँ पर डेट्स जो है ये देख सकते हो आप, स्टार्टिंग डेट्स जो है यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया गया है, लास्ट जो है ग्यारह छः दो हज़ार इक्कीस तक कर दिया गया है पूरी की पूरी लास्ट जो है। और इसका क्लोजिंग डेट जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की पच्चीस सात दो हज़ार इक्कीस यानी कि पच्चीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को है। और closing date of online application fee ये भी पच्चीस सात दो हज़ार इक्कीस है। और यहाँ पर आप एज लिमिट देख सकते हो, मिनिमम जो है अट्ठारह years, maximum thirty seven years यहाँ पर आप देख सकते हो। वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पर आप देख सकते हो, पोस्ट टाइम टोटल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हो। रेवेन्यू अकाउंटेंट के लिए ये जो है अठारह पोस्ट है, ये क्वालिफिकेशन जो है B com, M com, C A inter, I C W A I inter होना चाहिए। और क्लार्क के लिए ये सबसे ज़्यादा यानी कि पाँच सौ उनचास पोस्ट है, ये any degree possess at least one hundred and twenty होना चाहिए, ये नॉन टेक्निकल के लिए दोस्तों। और टेक्निकल के लिए जो है जूनियर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल पचहत्तर पोस्ट है। और ये diploma, B E, B tech, B S C, M I electrical, electrical electronics engineering होना चाहिए इसका क्वालिफिकेशन। और असिस्टेंट Lineman के लिए ये टोटल है सत्रह सौ पोस्ट, ये भी सबसे ज़्यादा है। और ये इसका क्वालिफिकेशन जो है टेंथ क्लास होना चाहिए या फिर ये N S C lineman trade degree और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ये होना चाहिए। और असिस्टेंट सब स्टेशन अटेंडेंट्स के लिए ये I T I qualification electrical electrician wireman diploma electrical engineering electronics communication instrumentation ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो मैं आपको इसका नोटिफिकेशन जो है अभी डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। फिलहाल मैं डाउनलोड किया हुआ हूँ, तो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ इसका नोटिफिकेशन जो है क्या क्या रहेगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो Punjab state power corporation limited. तो यहाँ पर देख सकते हो इसका डेट जो है मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हो किस कैटेगरी में कितने पोस्ट है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। टोटल वुमेन के लिए कितना है, मेन के लिए कितना है, यहाँ पर किस कैटेगरी में जनरल ई डब्ल्यू एस और S C S T candidate के लिए कितने पोस्ट है यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ यहाँ से आप अच्छे तरीके से इसको रीड कर सकते हो। तो मैं आपको बेसिक चीज़ें जो है मैं आपको वही बताऊंगा। तो मैं आपको ये देखिए दोस्तों, ये टेबल सी पे क्या क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप पूरी की पूरी जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन रीड कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको बेसिक चीज़ें जो है बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेवेन्यू अकाउंटेंट के लिए ये पोस्ट कोड ग्यारह है, ये नंबर ऑफ पोस्ट है अट्ठारह पोस्ट है। ये full time regular B Com with minimum sixty percent mark आपका होना चाहिए। Full time regular M Com with M Com के लिए टोटल फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए। और क्लार्क के लिए देख सकते हो पोस्ट कोड बारह है, ये पाँच सौ उनचास पोस्ट है। ये बैचलर डिग्री क्वालिफिकेशन होना चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी में और and process at least one hundred and twenty होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी की पूरी टेबल जो है। तो यहाँ पर जूनियर इंजीनियरिंग के लिए ये देख सकते हो पोस्ट कोड इक्कीस है, ये नंबर ऑफ पोस्ट है पचहत्तर। ये full time regular three by four years diploma किए होंगे तो ये electrical electrical and electronics engineering from a institute recognise by state central G O V T with minimum sixty percent mark जो है होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो बीटेक बीएससी इंजीनियरिंग होना चाहिए। तो electrical engineering with minimum fifty percent mark जो है होना चाहिए, या फिर A M I electrical electrical and electronics engineering with at least fifty percent mark ये भी होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो असिस्टेंट Lineman के लिए भी वैसे है। आप देख सकते हो ये पूरी की पूरी नोटिफिकेशन। मैं आपको फ़िलहाल बेसिक चीज़ें जो है मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप ये पूरी की पूरी नोटिफिकेशन जो है रीड कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो रेवेन्यू अकाउंटेंट के लिए जो है ये स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पर आप देख सकते हो कितने मार्क्स का क्वेश्चन आएंगे। डिग्री लेवल फाइनेंस अकाउंटेंट, ये डिग्री लेवल पे क्वेश्चन रहेंगे सत सत टोटल सेवेंटी क्वेश्चन। और जनरल नॉलेज के लिए ten question, logical reasoning quantitative aptitude के लिए ये टेन क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश के लिए टेन क्वेश्चन, टोटल हो गया हंड्रेड मार्क्स। और क्लार्क के लिए ये static current affairs general knowledge twenty question, basic computer knowledge ten question और लॉजिकल रीजनिंग क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए ये पच्चीस क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के लिए ये टोटल पच्चीस क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश के लिए ट्वेंटी क्वेश्चन रहेगा।
और JE electrical L M A S S A ये भी आप देख सकते हो। ये question related constant discipline of post applied eligibility criteria mentioned table E को आप रीड कर सकते हैं। ये total number of question seventy रहेंगे। जनरल नॉलेज के टेन क्वेश्चन, रीजनिंग के टेन क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश के लिए ये टोटल वो टेन क्वेश्चन टोटल हो गया आपका ये भी हंड्रेड क्वेश्चन फॉर जेई के लिए, जेई इलेक्ट्रिकल के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑनलाइन आपका एग्जामिनेशन जो है ऑनलाइन के थ्रू होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो फ़ेज़ वन प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, फ़ेज़ टू जो है मेंस एग्जाम होगा। जो प्रिलिमिनरी पे क्वालिफाई कर सक कर पाएंगे वो, वो वही कैंडिडेट मेंस एग्जाम दे पाएंगे। तो आप यहाँ से पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन जो है जान सकते हो, पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन जो है रीड कर सकते हो। तो देख सकते हो फॉर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क जो है जनरल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए यह forty five percent, reserve category के लिए यह thirty five percent qualifying mark जो है ये रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये टोटल जो है नोटिफिकेशन पच्चीस पेज का है। तो मैं आपको पूरी की जो पूरी जानकारी जो है नहीं दे पाऊँगा, मैं आपको बेसिक चीज़ें जो है मैं आपको बता दिया। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दो और साथ में जो बेल का आइकन है उस पर भी दबा दो ताकि और भी जॉब अपडेट आपको मिलते रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नया जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।